उधारण 9. कुछ विद्यार्थियों ने पिकनिक में जाने की योजना बनाई उन्होंने भोजन पर व्याय के लिए 500 रुपय एकट्टे किये लेकिन उनमें से 5 विद्यार्थी पिकनिक में नहीं जा पाए जिससे प्रत्येक विद्यार्थी को भोजन पर वै के लिए 5 रुपए अधिक देने पड़े बताईए कि पिकनिक पर कितने विद्यार्थी गए हल माना की पिकनिक की योजना वाले विद्यार्थियो की संख्या एक्स है चूंकि एक्स विद्यार्थियो द्वारा भोजन व्याय हे तू दी गई राशी बराबर पांच सो रुपए इसी लिए एक विद्यार्थि विद्यार्थि द्वारा भोजन व्याय हे तू दी गई राशी बराबर पांच सो बटा एक्स रुपए हमने देखा था कि एक्स विद्यार्थि द्वारा भोजन व्याय हे तू दी गई राशी बराबर पांच सो रुपए है तो एक विद्यार्थि द्वारा भोजन व्याय हे तू दी गई राशी के लिए हम एक्स का पाक्षांतर करेंगे तो ये पांच सो बटा एक्स रुपए होगा परन्तु पांच विद्यार्थियों ने पांच विद्यार्थियों की संख्या कम हो गई है तब पिकनिक में जाने वाले विद्यार्थियों की संख्या पहले हमारे पास विद्यार्थियों की संख्या एक्स थी और पांच विद्यार्थि अब कम हो गए हैं तो अब कुल विद्यार्थि होंगे एक्स रिण पांच अब एक्स रिण पांच विद्यार्थियों द्वारा भोजन पर वे हे तू दी गई राशी बराबर पांच सो बटा एक्स रिण पांच रुपए प्रश्न के अनुसार पांच विद्यार्थियों के पिक्निक में नहीं जाने से प्रत्यक विद्यार्थी को भोजन वे के लिए पांच रुपए अधिक देने पड़े इसलिए वे पांच सो बटा एक्स रिण पांच रिण पांच सो बटा एक्स बराबर हुपए इस स्थिति में पांच रुपए अधिक देने पड़े पांच सो बटा एक्स रिण 59 में और 500 बटा X में इनको 5 उपे काम लग रहे थी दोनों की राशी का अंतर 5 है या जब हम इसका लगुत्तम निकालेंगे X दिन 5 और X का हर का तो ये लगुत्तम आएंगा X, X दिन 5 और लगुत्तम निकालके जब इसको भाग देंगे तो X दिन 5 कट जाएंगा और X को हम 500 से गुणा करेंगे तो हमें प्राप्त होंगा 500X रिण इसको जब हम X, X दिन 5 को X से भाग देंगे तो X और X कट जाएंगा, X दिन 5 बचेंगा जो की 500 से गुणा होंगा तो ये 500 और X दिन 5 बराबर हमें 5 प्राप्त हुआ या हम 500 का दोनों पदों में से 500 को हम उभाइनिश्ट निकालते हैं तो हमें प्राप्त होंगा एक्स रिण एक्स रिण पांच सर्पाकार कुष्टक बटा एक्स एक्स रिण पांच बराबर पांच आगे देखते हैं हमने देखा था 500 एक्स रिण एक्स रिण पांच सर्पाकार कुष्टक बटा एक्स एक्स रिण पांच बराबर पांच था या 500 कुष्टक में एक्स चोटा कुष्टक को हम खोलेंगे तो रिण एक्स और धन पांच बटा एक्स एक्स रिण पांच बराबर पांच या पांच सौ धन x रिन x शुन हुआ तो गुणा पांच बटा इस 5 का पक्षानतर करके नीचे ले आएंगे और तीरिया गुणा करके इसे उपर ले जाएंगे और इसका गुणा कर जाएंगे तो यह होंगा एकस की घाद 2 रिण 5 x या 55 अंश और हर से कट जाएंगा और हमें प्राप्त होंगा एकस की घाद 2 रिण 5 x और पांच सो का पक्षानatan करेंगे तो रिण 500 बराबर 0 या एक्स की खाद 2 रिण 5 को हम लिखेंगे रिण 25 एक्स धन 20 एक्स रिण 500 बराबर 0 या पहले दो पदों में उभैनिष्ट एक्स निकालेंगे तो कोष्टक में एक्स रिण 25 और दूसरे अंतिम दो पदों में से उभैनिष्ट 20 निकालेंगे तो प्राप्त होंगा एक्स रिण 25 बराबर 0 या हम दूनों पदों में से एक्स रिण 25 को उभैनिष्ट निकालेंगे तो हमें प्राप्त होंगा एक्सदन बीस बराबर शूंन या एक्स ज्डन बीस बराबर शूनन या एक्स बराबर पच्चीस का पक्षान्तर करने पर हमें धन पच्चीस प्राप्त होंगा या एक्स बराबर रिण बीस आगे देखते हैं चूंकि विद्यार्थियों की संख्या रिणात्मक नहीं हो सकती अतहा एक्स बराबर पच्चिस होगा इसी लिए पिक्निक पर जाने वाले विद्यार्थियों की संख्या की संख्या एक्स रिण पांच बराबर एक्स के स्थान पर हम पच्चीस रखेंगे तो पच्चीस रिण पांच बराबर बीस होगी या इस उधारन का हल होगा पांच